क्या आप एक photographer हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के इचुक हैं। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में, हम आपको Australia में photographer के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप description में दिये गए लिंक पर click करें। Hello दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया Immigration Information Channel A to Z Immigration Updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आस्ट्रेलिया में प्रोफेशनल्स के लिए skills और career scope पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजर हैं। इस वीडियो में हम फोटोग्रिफर से एक ऑस्ट्रेलिया एंप्लायर की जॉब प्रोफाइल से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे। हम फोटोग्रिफर के लिए उप्योग तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहाँ फोटोग्रिफर को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हम फोटोग्रिफर के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए नियून्तम एज्यूकेशन और एक्स्पिरियंस की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल लेवल, लाइसन्स और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं। हम फटोग्रिफर के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्या आईउ वर्ड पर भी चर्चा करेंगे। करन्ट जॉब ओपनिंग्स, पिछले पांच सालों का अनालिसिस, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन्स और करियर स्कोप भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम फोटोग्रिफर के औसतन सापताहिक वकावर्ज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग वीजा ओप्शन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं। आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनिन्ट रेजिडिन्सी पाने और इस प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा ओप्शन्स। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंद तक हमारे साथ बने रहे। अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन पे। औस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुल्जा हुआ प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक कोड के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस कोड को ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलिंड स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन ओफ उक्यूपेशन या ANZSCO कोड कहा जाता है। यह ANZSCO कोड आपको किसी भी प्रोफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है। ऑस्ट्रेलिया की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, ऑस्ट्रेलियन ब्यूरो अव स्टेटिस्टिक्स, ABS इन कोड के रिचता है। और ABS के द्वारा ही इन कोड को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं। फटोग्रफर के प्रोफाइल का ANZSCO Code 211311 है। ABS के original content की authenticity को बरकरार रखने के लिए, profile description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ इंग्लिश भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे। फटोग्रफर operates a still camera to take photographs. This occupation requires high levels of creative talent or personal commitment and interest as well as, or in place of, formal qualifications or experience. Australia में ऐसे बहुत से industry sectors हैं जहाँ आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं। आए एक बार कुछ ज़रूरी job sectors और industries पर नजर डालते हैं। फटोग्रफर के profile पर काम करने वाले ज्यादतर candidates मुख्य रूप से professional, scientific और technical services, information media और telecommunications और other services में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक photographer के profile पर काम करने के लिए आपके पास bachelor degree या बराबर की अन्य योगिता ज़रूरी है। और photographer का skill level एक है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस group के job level में bachelor degree और higher qualification की ज़रूरत होती है। इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगहा पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की ज़रूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो आपको migration skills assessment की ज़रूरत रहती है। आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरिये की जाती है। हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग ज़रूरते होती है। अगर आप photographer के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष experience की जरूरत है। आइए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का main age group 25-34 वर्ष है और औसतन आयू 37 साल है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा ratio काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके profile में पूरुश तथा महिलाओं की gender ratio पर नजर डालते हैं। फोटोग्रफर में महिलाओं का 49.3 प्रतिशत हिस्सा है। Australia में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers फुल टाइम या पार्ट टाइम basis पर काम करते हैं। फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके profile की बात करें तो photographer के profile के 47.7 लोग फुल टाइम काम करते हैं। इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफते में average काम करने का time 41.9 घंटे हैं। Job openings की गिंती, company turnover और employment growth के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के statistics के हिसाब से इस फील्ड में expected. Job openings 5,001 से 10,000 के बीच हैं। photographer के case में यह गिंती औसतन सत्र पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंग अच्छी वृध्धी दर प्राप्ट कर सकता है। Australia में कुछ ऐसे काम है जहां applicants को अपने profile से जुड़े licensing body से license तथा registration लेने की जरूरत होती है। अगर हम photographer के profile की बात करें तो इस profile के लिए हमें license तथा registration की कुछ cases में जरूरत नहीं है। अब हम सबसे महत्वपून factor average weekly earning को study करेंगे। Australia में सभी व्यवसायों की औसतन सापताहिक आए 1300 AUD है। ABS के हालिया सवे के मुताबिक, photographer का औसतन सापताहिक वेतन, tax deduction से पहले एरा no earnings data available for this occupation. Australia dollars है, जिसमें से आपके salary slab के अनुसार tax की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी stream में permanent residency के लिए application file करना चाहते हैं तो process शुरू करने के लिए पहला कदम migration skill assessment है। इसके अलावा कुछ cases में, जैसे work permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद professional year शुरू करने के लिए आमतौर पर migration skill assessment के positive result की जरूरत होती है। अस्ट्रेलिया में विभिन profile categories के लिए अलग-अलग assessment bodies हैं। photographer के लिए migration skill assessment, vocational education and training assessment services, VETASCSS के द्वारा की जाती है। अगले section में हम अस्ट्रेलिया में job के लिए apply करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी steps के बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने job portal को भी देखेंगे। यहां आप अपने profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा options को देख सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक यह विडियो पसंद आई है, तो आप हमें subscriber target 50,000 challenge को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। कृपया अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के अंध तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें। हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं, और अगर हमें इस विडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे, तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के PR प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड विडियो बनाएंगे। इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं, कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं। अगर आप फिल्हाल ऑस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शन्स धू पॉटल खोजना, अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अपलाई करना तथा ओनलाइन ओफलाइन इंटर्व्यूज के लिए तयारी करना। अपना बायोडिता तथा रिज्यूम तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आस्ट्रेलियन इंप्लॉयर वास्तव में आपसे क्या एक्सपेक करता है। या हमारी रिज्यूम से संबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से एक परफेक्ट रिज्यूम लिखने की जानकारी उपलब्ध है। औस्ट्रेलिया सरकार ने जॉब एक्टिव नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्वव्यापी सेवा दी है। अपने डेडिकेटड पॉर्टल www.jobsurch.gov.au के जरिए, जो बैक्टिव, एम्प्लॉयर्ज और जॉब्स धूंडने वाले, दोनों की मदद करता है। बिना किसी फी के ये आपके लिए सही नौकरी धूंड सकता है। इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना सीवी भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप डिरेक्ट एम्प्लॉयर्ज और एम्प्लॉयमेंट एजेंसियों के हमारे वालियोबल नेटवर्क को आपके लिए उप्यूकत अवसर खोजने, के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं आद्जून, करियर वान, करियर जेट, और इंडीड ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में ओनलाइन नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है, इसके इलावा टॉप 15 जॉब पोर्टल्स की एक डिटेल्ड लिस्ट भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी के लिए ऑस्ट्रेलिया में सबसे सूटबल इंप्लॉइमंट का अवसर पाने के लिए ऑनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं, अब हम ऑस्ट्रेलिया के पर्मनेंट रेजिदेंसी या वर्क पर्मिट्स पाने के लिए उपलब्ध वीजा सब क्लासस के बारे में संक्षेप में जा किया गया है जो हैं skilled migration visas subclass 189 यो की permanent residency पाने की direct subclass है state या regional nomination visas subclass 190 और 491 यो state nomination के द्वारा पी आर तथा टी आर पाने के रास्ते हैं permanent residence skilled regional visa subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 480 की continuity में पाने के रास्ते हैं employer sponsored visas subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप employees से सीधी sponsorship या nomination के थ्रू पी आर तथा वक पर मित्राप्ट कर सकते हैं business innovation investment और entrepreneur stream visas subclass 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाए में invest करके या फिर किसी innovative idea यो कि Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं कुछ specific targeted sectors के लिए global talent visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि photographer के profile के लिए कौन से visa subclass says खुले हैं तो आप description में दिये गए link पर click करें आप photographer के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Photographer है इस सीरीज में आपको photographer के लिए permanent residency file करने की step by step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में study और settle होने के लिए उपलब्ध visa विकल्प और visa sub categories हैं तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं अगर आप एक student हैं और photographer बनना चाहते हैं तो Australia पढ़ाई और settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक student, subclass 500 के तहट अपना study visa file कर सकता है हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और subclass 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है जिसे post study work visa कहा जाता है अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर क्लिक करके expert advice ले सकते हैं इस video के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की video और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपिया हमारे channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस video को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तस सली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूले दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detail जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे